वेलकम टू आवर यूटूब चैनल जेपीएस रतनमाला मजहुलिया दा बेस्ट एजुकेशनल यूटूब चैनल फर अल सब्जेक्ट्स अफ आल क्लासेश प्लीज लाइक कमेंट एंड शेयर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को आल पर प्रेस करें ताकि पढ़ने पढ़ाने की लड़ी तूटे नहीं तो आई ये आज की पढ़ाई शुरू करते हैं जैसर के साथ प्लीज वाच तील दा एंड एलो श्टुवेंट्स अाज हम लोग साइंस का चप्र फौर कि कार्बान एनिट्स कमपाउंड आगे कंटिनू करेंगे और आज हम पढ़ेंगे केमिकल पर्परटिज ऑफ कार्बन कंपाउंड इस के कौन कौन से क्यमिकल पर्पर्पर्टिज हैं उसके बारे में आज हुं पढ़ेंगे पहले जो केमिकल पुपटी है वह है कमबशन की कमबशन का एक तरीके से अर्थ बर्निंग होता है ऑक्सीडेशन होता है यानि कि जब भी कार्बन या कार्बन कमपॉंट air में burn होते हैं तो atmospheric oxygen के साथ उनका reaction होता है और फिर हमें result में क्या मिलता है carbon dioxide plus heat and light carbon जब भी burn होगा in the presence of atmospheric air तो वो atmospheric oxygen के साथ combine करके carbon dioxide बनाएगा और साथ में heat and light release होगे यह carbon के साथ भी होता है और सभी carbon compounds के साथ भी ऐसा ही होता है आप यहाँ पर example दे सकते हैं C plus O2 gives rise CO2 plus heat and light C for carbon O2 for oxygen carbon जहाँ solid होता है oxygen gas होता है गिप्स राइज स्यो टू कर्म अग्सेड जो के गैस है plus heat and light second example है वो है CH4 methane जो के carbon compound है saturated carbon compound है saturated hydro carbon है यह जो की gases form में है plus 2 O2 जो के अट्मोस्फेर में सहा है यह गैस है गिप्स राइज स्यो टू जो की गैस है plus 2 H2O यह यहाँ पर आप gases form में रिलीज होता है यानि कि इन्दी form of water vapor यह रिलीज होता है और साथ में heat and light energy रिलीज होती है इस कार्थ यह हुआ जब भी carbon burn होगा carbon dioxide form होगा साथ में heat and light energy रिलीज होगी जब भी hydrocarbons burn होगे तब carbon dioxide, water vapor form होगे और साथ में heat and light energy रिलीज होगे नेक्स जो chemical property यह carbon compounds की वो है oxidation यानि कि जब किसी carbon compound को किसी oxidizing agent के presence में अगर हम heat करते हैं तो फिर वो carbon compound oxidize हो जाता है यानि कि उसका oxidation हो जाता आप याद किज़े जप्टर 1 में oxidation reaction क्या पढ़ाया था oxidation reaction एक ऐसा reaction होता है जिस reaction में किसी substance में oxygen या तो add होता है या फिर किसी substance में से hydrogen remove होता है तो यहाँ पर जब भी एक carbon compound को हम किसी oxidizing agent के presence में heat करते हैं तो वो oxidize हो जाता है यानि कि उस carbon compound में oxygen add हो जाता है उसका oxidation reaction हो जाता है अब है कि ऑक्सिडाइजिंग एजेंट क्या होता है ऑक्सिडाइजिंग एजेंट ऐसी chemical substances होते हैं जो किसी other substance को oxygen provide करते हैं जैसे यहाँ पर जो ऑक्सिडाइजिंग एजेंट हम ले रहे हैं वह alkaline potassium per magnet के अमनो फूर यह एक ऑक्सिडाइजिंग एजेंट है यह इस substance को क्या यह CH3 CH2OH यानि की C2H5OH यानि की ethanol या फिर जिसको कि हम लोग इताइल अल्कॉहल कहते हैं वह है यह और जब इसी थाइल अल्कॉहल को हो इन दी परज़ेंश पने सम्पर्माजनेट या फिर इन दी परज़ेंश अफ आसिदि फाईट अपटे श्याइट करमेटे की की हिट करे जो सब्सक्राइब के प्रजेंस में उसको हीट करें जो परमेगनेट है वह अलकलाइन है और प्रजेंस डाइक्रोमेट है तेन दोनों में से किसी के भी प्रजेंस में अगर एथनॉल को यानि कि थाइल अल्कोहल को अगर आप हीट करेंगे तो वह कॉंट हो जाए गा अथनॉइक एसीड में जहर आप इसके यहां पर सिंगल ऑक्सिजरम और यहां पर ऑक्सिजरम के डबल एक्शनस है हिट मेंज इसमें ऑक्सिजन ओ गया है और यानी कि यहां पर ऑक्सिडेशन रियक्शन हुआ है Next अब आपको यह doubt हो गया कि combustion भी एक तरीकेस excess oxidation reaction ही है और oxidation भी oxidation है फिर दोनों में डिफरेंज क्या है दोनों में difference इतना है जबाह वह oxidation कहते है तो यहां पर किछी substance में oxygen add होता है यहां पर उस substance में से हाइड्रोजन रिमूब होता है तो वो रियक्षन ऑक्सिडेशन रियक्षन होता है हो सकता है कि जो अक्सिजन एड हुआ हो वो एट्मोस्फेरिक ऑक्सिडेशन एड हुआ हो या पिर किसी ऑक्सिडाजिंग एजेंट के द्वारा सप्लाई किया गया ऑक्सिजन उसमें एड वाओ लेकिन अगर किसी सब्सेंस में ऑक्सिजन एड हुआ है तो उक्सिडेशन रिक्षन है या उसमें साथ ज़र रिमूब हुआ है तो उक्सिडेशन रिक्षन है पर कमशन वो उक्सिडेशन रिक्षन है जिस उक्सिडेशन रिक्षन के दौरान heat or light energy भी release होती है combustion वो oxidation reaction है जिस oxidation reaction में heat or light energy भी release होती है यानि कि अगर सिर्फ oxygen add हो रहा है या hydrogen remove हो रहा है तो हम उसको simply oxidation बोलेंगे और oxygen add होने के साथ heat and light energy भी release हो रही है तो उसे हम combustion कहेंगे हमारा एक जैं इस्टिट्यूट दो इस लर्निंग एब या जिसमें आपकी धियर सारी काम की चीजें इसलिए आप अभी इस आपको download और इंस्टॉल करें लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है बेसिकली अभी हम क्या पढ़ रहें carbon compounds और हमारे सिलेबस में carbon compounds में सबसे ज्यादा focus hydrocarbons पर है और hydrocarbons के बारे में आपको पढ़ाया था hydrocarbons two types के है saturated hydrocarbons and unsaturated hydrocarbons saturated hydrocarbons जीन hydrocarbons में carbon carbon के बीच सिर्फ और सिंगल कोवालेंट बॉंड है और unsaturated hydrocarbons वो hydrocarbons है जीन hydrocarbons में carbon carbon के बीच at least one double covalent bond है या फिर at least one triple covalent bond है वो unsaturated hydrocarbons है जीन hydrocarbons में carbon carbon के बीच में at least one double covalent bond है या फिर at least one triple covalent bond है वो unsaturated hydrocarbons है इस हिसाब से alkenes saturated hydrocarbons हो गए और alkenes and alkynes ये unsaturated hydrocarbons हो गए तो जब saturated hydrocarbons burn होते हैं saturated hydrocarbons का जब combustion होता है तो हमें बिल्कुल clean flame मिलता है clean flame का मतलब है blue flame अगर कई भी कोई चीज बर्न हो रही है किसे भी substance का combustion हो रहा है और वहां पर आपको blue flame दिखाई दे रहा है जैसे कि आपके घर में LPG से खाना बनता है और आपके gas चुले पर blue flame नजर आ रहा है तो इसका अर्थ यह है कि आपके cylinder में आपके kitchen के cylinder में जो रसोई gas भरी हुई है जो cooking gas भरी हुई है वो saturated hydrocarbon है इसे लिए उसके burning पे आपको blue flame मिल रहा है लेकिन अगर आप जहां कई भी किसे substance को burn कर रहे हैं आप burn करते देख रहे हैं वहां पर blue flame की जगा yellow flame आ रही है इसका अर्थ है कि वह burning substance जो है वह unsaturated hydrocarbon है saturated hydrocarbon clean flame यानि की blue flame देता है combustion में और unsaturated hydrocarbon burning या combustion के दौरान yellow flame देता है और एक बात और note करने वाली है कि जो saturated hydrocarbon है उनका complete combustion होता है और जो unsaturated hydrocarbon है उनका incomplete incomplete combustion होता है यह बार फिर से repeat करूंगा मैं saturated hydrocarbons का complete combustion होता है और जहां कहीं भी complete combustion होता है यानि कि वो substance पूरे तरह से burn हो जाता है वहां पर हमको clean flame यानि कि blue flame मिलता है और unsaturated hydrocarbons में incomplete combustion होता है और जहां कहीं भी incomplete combustion होता है वहाँ पर हमको yellow flame मिलता है blue flame नहीं मिलता तो जाहिर से बात है जब incomplete combustion हुआ है तो some unburnt particles तो वहाँ से जरूर arise होंगे और वही black smoke के form में निकलता है यानि कि जब भी आप incomplete combustion देखते हैं या फिर unsaturated hydrocarbons के burning देखते हैं तो वहाँ पर yellow flame के साथ black smoke निकलता है यानि कि black smoke निकलने वाला जो yellow flame है जो इसको हम sudi flame कहते हैं वो sudi flame हमको देखने के लिए मिलता है अब कई बार क्या होता है यानि कि saturated hydrocarbons तो वैसे clean flame देंगे यानि कि blue flame देंगे उनका complete combustion होगा लेकिन उनके combustion के दौरान और burning के दौरान air supply limited हो गई यानि कि पूरी की पूरी नहीं कि भर पेट यानि कि भर पेट उनको oxygen नहीं मिल रहा है पूरा जितना oxygen supply मिलने चीर supply मिलने चीर उतना उनको करने मिल रहा है तो उन क्या करते हैं saturated hydrocarbons का भी incomplete burning हो जाएगा और जब उनका भी incomplete burning होगा तो वहां भी आपको सुटी फ्लेम मिलेगा यानि केलो फ्लेम मिलेगा with lot of black smoke अब आप एक बाप फिरसा अपने घर के चुले को देखे गैस चुले को देखे जहां खाना बनता आप गैस चुले के और वह ब्लो होल्स हैं वह इसलिए बना गये हालाकि गैस की सप्लाई तो जो मीचे से आई है वह थोड़ी से छेद है ठोड़ा सा छेद है और उसी में से गैस दीरे दीरे ठोड़ा थोड़ा करकर निकल रहा है लेकिन जिस burner पर आकर को बर्न हो रहा है जल रहा है गैस उस बर्णर में बहुत सारे छेथे हैं होल्स हैं उनको हम ब्लो होल्स करता है उसले बनाए गहे हैं ताकि उसमें सफीसेंट एयर सप्लाई हो और जो गैस बर्न उने के लिए उसमें से यह पीज जो आ रही है या फिर जो गोबर गैस जिसकों की बाइग गैस के तो वो गैस आ रही है जो भी गैस आ रही है उसके साथ मचबूर oxygen mix हो oxygen के supply हो और फिर उनका complete combustion हमको blue flame मिले और इसलिए खाना बनाते हो blue flame मिलता है Gateway internacional है लेकिन कई वर क्या होता है कि खाना बनाते वक्त बर्तन में नीचे काले काले दाग आने लगते हैं बर्तन नीचे से काले होने लगता है जब गौर से देके फ्लेम तो फिर सिप्लेम उसमें आ रहे होता है और ब्लैक के निकल रहा है इसका अर्थ है कि किसी भी कारण से कोई चीज हो सकता उबल के गिर गई हो जैसे कि दूध या दाल या भात या अन्य कोई चीज उसके उपर गिर गई हो या आप उसके उपर कोई चीज रखे पका रहे हो और उसके जले हुए पार्ट्स बर्नर में फंस गए हो तो जो blowers थे वो blowholes जाम हो गए जब वो blowholes जाम हो जाते हैं तो फिर उसमें sufficient air supply नहीं हो पाती है यानि कि burning gas को sufficient oxygen की supply नहीं मिल पाती है और फिर उस gas का incomplete combustion होता और हमको city flame मिलने लगता है इसलिए हमेशा बर्नर को साफ करते रहना चाहिए ताकि उनकी blowholes जाम नहीं हो और आपको clean flame मिले लेकिन वही लकड़ी वाले चुले पर जब पहले खाना बनता था लकड़ी जला करके तो उस पे रखे वह बरतन जीस बरतन में खाना बनाती थे उसकी पेंदियां काली हो जाती इससे खाना बनता है जिसका complete combustion होता है तो लकड़ी वाले चुले पर जब खाना बनता था तो काला काला बरतन की पेंदी में दबा लग जाता था यानि कोई shooting flame जो निकलता था उसने ब्लैक स्मोक निकलता था वो जाकर कर deposit हो जाता था और बरतन की पेंदी को काला बना देता था रिजन यह है कि वहां पर जो चीज़ बर्न हो रही है वो है क्या चीज़ अन्साचुरेटेट हाइट्र कारबन और साथ में उनको complete supply of air भी नहीं मिल रही है जिसलिए उनका complete combustion भी नहीं होता था तो आप देख सकते हैं यहां side में आप चल रहा होगा देख सकते हैं इस video में जो मेरे बगल में video चल रहा है उसमें कैसे gas stop से blue flame नहीं कल रहा है और जब लकड़ी एक burn कर रहे हैं आप दोनों सासत compare में भी देख रहे हैं जब एक छोड़ा सा लकड़ी का टुक्राम burn कर रहे हैं तो उसमें से yellowish flame नहीं कल रहा है with somewhat smoke तो अब अच्छे तरह से उसको देख सकते हैं अब आपके मन में एक सवाल यह पैदा आता होगा why do substances burn without or without flame कोई चीज flame के साथ क्यों burn होती है और कोई चीज बिना flame के क्यों burn होती है तो जो भी gases substances है वो ही flame के साथ burn होती है और जो non gases substances है वो कभी भी flame के साथ burn नहीं होते हैं वो जब भी burn होते हैं without flame burn होते हैं एक बार फिर से आप बगल में चल रहा है इस वीडियो को देखें जिसमें एक लकड़ी को हम burn कर रहे हैं और जब उस लकड़ी के चोड़े टुकड़े को burn कर रहे हैं तो शुरू में जब हमने उसको burn करना शुरू किया तो उसमें से flame निकला और अब थोड़ी देर के अदर जो भी volatile substance था वह वैपर बन करके निकला जब उनको burn कर निकले जब हम हीट कर रहे थे यानि कि उसमाचिस जलाक लगा रहे थे या फिर गैस से हमने यहां पर आग लगाया था तो जब उसको शुरू में हम उस fire के मदर से हीट कर रहे थे तो उस हीटिंग के वज़े से उस लकड़ी के अंदर जो भी volatile substance थे वह वैपर बन के निकलने लेगा और वही वैपर जलने लगे flame के साथ यानि कि जहां कहीं भी आप इस तरह के substance को बन होते हुए देखते हैं तो शुरू शुरू में flame आती है इस का रदे को substance के अंदर जो भी volatile substance है वह vaporize हो करके निकल और जो भी non volatile substance अब बच गया है वह बर्न होता है without flame यानि कि अब इस बगल वाले वीडियो में देख सकते हैं उस लकड़ी को जलते हुए without flame तो अब आपको बात समझ मैं घयोगी कब कोई चीज flame के साथ burn होती है आपकोई विना flame के साथ burn होती है अब आप सोच रहे होंगे कि भाई हम तो kerosine ale का 2024 बीजलते हैं तो flame के साथ जलता है बिल्कुल जलता है आप जब kerosine ale के साथ बर्न करते हैं तो जमदेल में फन्हां प अधर्वाइस लिकट फॉर्म में पेट्रोलियूम को या फिर किरुशन आयल को किसी को भी बर्न करें डीजल को बर्न करें पेट्रोल को बर्न करें तो फ्लेम के साथ बर्न नहीं होगा solid substance flame के साथ बर नहीं होगा उस solids में से volatile substance जब वेपर मन के निकले तो वो flame के साथ बर नहीं हो सकते हैं otherwise जो non-volatile substance है वो flame के साथ कभी भी बर नहीं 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 होगा next अब हमने दो properties की chemical properties की चर्चा की combustion की चर्चा की oxidation की चर्चा की और दोनों के बीच में clear cut आपको difference मैंने समझा दिया next अगले जो chemical property है carbon compounds की वह addition reaction यानि कि जो unsaturated hydrocarbons है अलकेंस और अलकाइंस अंसaturated hydrocarbons कौन-कौन से है अलकींस एंड अलकाइंस तो यह जो unsaturated hydrocarbons है अगर इनको किसी catalyst के presence में रखते हैं जैसे कि nickel या फिर palladium तो उसके presence में इनमे hydrogen add हो जाता है यानि कि एक तरीक साब कह सकते हैं कि यहाँ पर reduction reaction हो गया याद कि किजिए अपना chapter one chemical reaction equation उसमें reduction reaction क्या हुआता है reduction reaction वो chemical reaction है जिस chemical reaction में किसी substance में से या तो oxygen remove होता है या फिर किसी substance में hydrogen add होता है तो यहाँ पर हम यह जो addition reaction देख रहे हैं यह दरसा reduction reaction है क्योंकि इसमें किसी एक unsaturated hydrocarbon में चाहे वो कोई अलकीन हो चाहे वो कोई अलकाइन हो उसको जब हम निकेल या palladium catalyst के presence में रखते हैं तो उसमें hydrogen add हो जाता है और वो unsaturated से saturated बन जाता है यानि कि जो अलकीन है वो अलकीन में convert हो जाता है यह है addition reaction यहाँ पर आप example अची तरह से देख रहे हैं यहाँ पर हमने carbon carbon के बीच में single cobalent bond है यानि कि यह अलकीन है और यहाँ पर two hydrogen hydrogen के atoms add हुए दिखाई दे रहे हैं देखिए दो carbon यहाँ भी थे दो carbon यहाँ भी है one two three four are यहाँ दिखाए मैंने one two three four are already यहाँ पर है यह two hydrogen extra जो यहाँ पर नहीं थे पर जो यह दो hydrogen extra है तो यहाँ जो यह double cobalent bond आपको दिख रहा तो वहाँ पर यह single cobalent bond में convert हो गया है यानि कि इस reaction में क्या हुआ कि इस alkene में hydrogen add हुआ और double bond single bond में convert हो कर गए वह alkene alkene में convert हो गया यह जो addition reaction है इसका हम यूज करते है hydrogenation of vegetable oils जो vegetable oils होते हैं वह unsaturated होते हैं unsaturated fat होते हैं कौन vegetable oils और जो animal fats होते हैं वह saturated होते हैं health के लिए saturated fat ठीक नहीं होता unsaturated fat यानि कि जो vegetable oils से मिलता है वो ठीक होता है इसलिए health point of view से हमको cooking के लिए animal fat नहीं हमको animal fat नहीं हमको vegetable fat इस्तमाल करना चाहिए यानि कि हमको animal fat का यूज नहीं करके हमको vegetable oil का यूज करना चाहिए cooking के लिए कि वो unsaturated होता और unsaturated fat हमारे health के लिए ठीक होता है और जो saturated होता है वो ठीक नहीं होता है तो यह जो addition reaction है इसका इस्तमाल करता है hydrogen of vegetable oils के लिए यानि कि vegetable oil जो unsaturated fat है उसको saturated बनाने के लिए vegetable oil जो के unsaturated है उसको saturated बनाने के लिए उसका addition reaction करते हैं उसमा hydrogen add कर देते हैं और वो saturated हो जाता है यानि कि डालडा आपका तयार हो जाता है जो हमारा unsaturated vegetable oil है वो कभी भी low temperature पर solidified नहीं होता लेकिन जब उसका आप hydrogenation कर देते हैं तो low temperature पूर solidified हो जाता है जैसे कि आपने डालडा का example जरूर देखा होगा low temperature पर डालडा जो होता है वो solidified state में होता है जबकि जब उसको कड़ाई में डाल करके तोड़ा heat करते हैं कोई भी चीज़ को करने के लिए तो वो फिर liquid state में आता है उसी तरह से आप घे जरूर खाते होंगे गाय का घी या भैस की दूद से निकला हुआ घी आप जरूर खाते होंगे वो घे saturated fat है वो animal fat है वो low temperature पर आल अगले जो प्रूपर्टी या chemical प्रूपर्टी या carbon compound को वो substitution reaction जेनरल है जो saturated hydrocarbons होते हैं वो inert होते हैं वो जल्दे किसी के साथ reaction नहीं करते लेकिन कुछ special cases में वो reaction करता है और वो reaction होता है substitution reaction सब्सट्यूशन डियक्षन को आप कंपेर कर सकते हैं डिस्प्लेस्मेंट रिएक्षन को सब्स्टेंस में से लो रेक्टिव एलमेंट को डिस्प्लेंस कर देता था यानिक उसको अटाकर उसके जग़े वह खुद रह जाता था कुछ इसे तरह का सिच्वेशन यहां भी होता है जब आप एक सैचुरेटेड हाइड्रो कार्बन को संलाइट में रखते हैं तो के प्रजेंस में उसमें से कुछ हाइड्रोजन हट जाता और हाइड्रोजन की जगा कोई हैलोजन लग जाता है क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडी लग जाता है जैसे यहां पर हमने एक्जामपल लिया है CH4 मिथेन लिया है जब मिथेन और क्लोरीन एक हैलोजन है दोन और वह यह reaction बना CH3Cl यानि कि इसमें से hydrogen रिमूब हुआ उस hydrogen की जगा एक hydrogen उसमें से रिमूब हुआ और उसकी जगह CL आ गया यानि कि hydrogen आ टमाटा तो एक क्लोरीन का आटम आ गया तो उस CH3Cl बन गया यानि के बन गया methyl chloride या फिर chloro methane विशकों बोलते हैं और उसमें से जो हाइट्रोजन में से जो हाइट्रोजन रिमूब हुआ जो पिर डिस्प्लेश हुआ वह यहां पर क्लोरीन के टू एटम थे एक एक एटम जो है यहां पर इस hydrogen की जगह आ गया और एक क्लोरीन एक जो बच गया इसमें से डिस्प्लेश हुए hydrogen के साथ मिल करके वो क्या बना लिया है HCl बना लिया यानि कि हाइट्रोग्लोरीक एसिड बना लिया ओके तो यह है सब्सुशन रियक्शन अब लास्ट चीज जो आज की क्लास्वान को समझने वो यह है formation of coal and petroleum coal and petroleum का formation कैसे होता है coal और petroleum को अब लोग फॉजिल फ्यूविल्स कहते है फॉजिल का आर्थ होता है remains of dead plants and animals अब पुरी कहानी समझते हैं इस आर्थ के सर्पेज पे बहुत सारे living beings है और plant life में भी कभी न कभी किसी न किसी कारण से उनको dead होना है वो dead होते हैं आर्थ के सर्फिस पर पड़े रहते हैं तेज आंधी आती है अपने सब भूँ सारा धूल मिट्टी लेकर का थी उनके उपर डग देती है वो डग देती है बाड का पानी आता है अपने सब भूँ सारा गाद मवाद मिट्टी लेकर का तर ऊपर से वोटते था हूँमन विंग है वो तरतरा के construction का वक करते रहता है और उस construction का वर्क तरहन वह भी मिट्टी या तरतरा के कच्रे ले जाकर कोंची जीज़ उपर पढ़ते रहता है और कई बार natural calamities आती हैं जैसे का earthquake volcanic eruptions और ऐसे में earth crust में धरारे पड़ती है और उपर यह जो चीजे हैं वो धरारों में अंदर बहुत गहराई तक चली जाती है अब यह सभी phenomenon के कारण वो जो dead remains थे plants और इनमल्स के जो के earth surface में पड़े थे वो बहुत नीचे जाकर के earth crust में दब जाते हैं अब उनके उपर काफे लंबे समय तक say for thousands of years, lakhs of years, millions of years उनके उपर high amount of heat or pressure apply होते रहता है वो भी in the absence of air क्योंकि वो जहां जाकर के वो दब गए हैं वहां पर air तो है नहीं इंडिया absence of air वो दब गया है और earth के surface आप जैसे जैसे नीचे जाएंगे pressure बढ़ता चले जागा क्योंकि जैसे सब नीचे गया है उतनी गहराई को पर उतना ही अधिक मोटा earth crust का layer है तो जैर से बात है कि pressure इसके उपर बढ़ेगा और अगला concept हम आर्थ के surface से जैसे से नीचे जाते डानवाट जाते हैं वैसे वैसे temperature increase होता चला चाता है तो इस हिसाब से वह उतनी गहराई में इतने लंबे समय तक thousands of years, lakhs of years, millions of years तक in the absence of air उन forgles के उपर वह जो dead remains है, plants and remains के उपर उनके उपर high amount of feet or high amount of pressure apply होता रहता है और फिर उनका होते रहता है continuously non-stop anaerobic decomposition यानि कि decomposition in the absence of air होते रहता है और ऐसे situation में उन में से तीन तरह के substances form होते हैं अगर आर्थ के surface पर भी form होते तब भी तीनी form होते लेकिंग वहां भी तीनी form हो रहे हैं आर्थ के surface आप तीन नहीं collect हो सकते हैं लेकिन वहां पर गहराई में collect हो जा रहे हैं एक जो substance उसमें से release हो रहा है वो gases form है और वहीं है natural gas जो कि gas के पास fluidity ज्यादा होते हैं इसलिए जहां पर उसका formation हुआ है वहां रिस रिस के दिरे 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 इसके पू करके low line areas के तरब हो चले जाता है पर कहीं जाकर के वह एक rocky area जाता है चटानी एरिया जाता है और लिक्विड में भी fluidity है और वह भी flow down होते चले जाते लो-lang एरिया जाता है पर फिर से उनके लिए एक rocky area जाता है चटानी एरिया जाता है जहां सा वरीज करके इधर दर flow नहीं कर से तो फिर वह भी वहीं collect हो जाते हैं तो उन्हें हम कहते हैं petroleum तो generally जो petroleum है और natural gas है यह दोनों एक साथ collected मिलते हैं rocky areas में और कभी-कभी अलग-अलग भी और तीसरी जो चीज़ फॉर्म होते हैं वह उसके अंदर तो fluidity है नहीं कोई fluidity नहीं होते है इसलिए जहां formation होता है वहीं के वहीं रहा जाते हैं formation में और उसे ही हम करते हैं coal तो चुक्कि coal petroleum natural gas का formation वह फॉजिल से यानि के dead remains of plants and animals से इसलिए और यह substance होते है as a fuel इसलिए इनको हम फॉजिल females भी करते हैं तो अब आपको बची तरह से समझ में आगया होगा कि formation of coal or petroleum कैसे होता है तो आज की class हम यहाँ पर terminate करते हैं और जब हम next class में मिलेंगे तब हम वहाँ पर पढ़ेंगे properties of ethanol and ethanolic acid thanks for watching keep watching keep learning keep growing see you in the next video